On what principal will the compound interest on three year at ten percent amount three three one, ठीक है, इसको हम किस तरीके से करेंगे? अगेन यहाँ पर वही चीज़ आ गई है, टेन परसेंट की रेट है तो ten percent is equals to कितना होगा, one by ten, principal amount, principal दस है, अमाउंट इलेवन होगा, टाइम थ्री ईयर दिया गया है तो टेन इलेवन, टेन इलेवन, यहाँ पर रेशियो बना लो तो ये आपका one thousand ratio one three three one, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा जो इंटरेस्ट है वो कितना है, थ्री थ्री वन है, क्वेश्चन में कितना है, थ्री थ्री वन है, तो मेरा और क्वेश्चन अगर सेम मैच कर रहा है तो यहाँ पर प्रिंसिपल क्या हो गया, यही हो गया, पी की वैल्यू आपको पता चल जाएगी, यही है। क्लियर बात। अगर क्वेश्चन में कुछ और होता, क्वेश्चन में मान लो जस्ट इसका हाफ हो जाता, तो जस्ट इसका हाफ अगर हम करेंगे, टू वन जा टू सिक्स जा, नहीं नहीं हाँ टू वन जा टू, थर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर आपके पास इलेवन, फाइव जा और पॉइंट फाइव, ये रह रहा होता तो मेरे से जस्ट हाफ था, तो प्रिंसिपल भी जस्ट हाफ कितना, फाइव हंड्रेड हो जाता, और टिक करके हम निकल जाते आगे। क्लियर बात। अगर इसी को हम उससे सॉल्व कर, करने की कोशिश करते हैं, फॉर्मूले से अगर हम इसको सॉल्व करने की यहाँ पर कोशिश करेंगे तो भी देखो हमारा यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हमको ऐसा ही पता है, ठीक है, इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, फॉर्मूला ये लगा देंगे। तो देखो यहाँ पर क्या होता है, A is equal to formula, फॉर्मूले को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, A is equals to P one plus R upon hundred की पावर एन, और ए को यहाँ पर हम क्या करते हैं, पी प्लस सी आई, जो भी आपका इंटरेस्ट बनेगा वही अमाउंट होगा। तो यहाँ पर ए की जगह हम क्या रखेंगे, पी प्लस, ये आपको गिवन है three three one is equals to, तो ये आपका ए बन गया पी। उसके बाद हम क्या करेंगे, वन प्लस आर की वैल्यू टेन अपॉन हंड्रेड की पावर थ्री, ये आपको वन है। अब पी आपको यहाँ पर पता नहीं है तो इसको यहाँ पर हम इस तरीके से रखेंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, P plus three three one upon P is equals to, ये आपका जीरो से जीरो यहाँ कैंसिल होगा, ये कितना बन जाएगा इलेवन अपॉन टेन का क्यूब। इतनी बात क्लियर है। फिर हम इसको अगर इसी को हम डायरेक्ट यहाँ पर सीधा इसकी वैल्यू ही रख लेते हैं तो ये देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one three three one upon one thousand, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर बन गई। अब देखो यहाँ पर है P plus three three one is equals to में ये है, तो पी की वैल्यू अगर मैं फाइंड फाइंड करूँगा तो ये मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा, इतनी बात क्लियर है कि नहीं। तो इसको मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, one thousand P plus one thousand का मल्टीप्लाई होगा three three one three zero is equals to P का मल्टीप्लाई करेंगे तो one three three one P, ये पी एक तरफ लाएंगे तो ये उधर चला जाएगा, तो मतलब ये आपका बचेगा three three one P is equal to three three one zero. P की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री थ्री वन, ये देखो पूरा पूरा एक बार कट जाएगा कि नहीं, तो यहाँ पर सीधा प्रिंसिपल लिखते हैं, प्रिंसिपल कितना बचेगा वन थाउजेंड। तो दोनों ही तरीके यहाँ पर हमने आपको बता दिए, चाहे इससे कर लो चाहे इससे कर लो, जो आपको आसान लगता है उससे कीजिए।